हाय फ्रेंड्स, Gulzar साहब किसे पसंद नहीं है? मुझे तो बहुत पसंद है, I am sure आपको भी बहुत पसंद है। एंड उनके लिखे हुए इतने सारे खूबसूरत गीत हम हमेशा सुनते हैं, लेकिन उन गीतों में कई ऐसे अल्फाज आते हैं जिनका मतलब हमें शायद पता ना हो या समझने में थोड़ी मुश्किल होती हो। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पांच ऐसे खूबसूरत अल्फाज जो हमने Gulzar साहब की पोइट्री में या फिल्मी गीतों में सुने हैं। आइए शुरू करते हैं। पत्थर की हवेली को शीशे के घरौंदों में तिनकों के नशे मन तक इस मोड़ से जाते हैं। नशे मन, पत्थर की हवेली को शीशे के घरौंदों में तिनकों के नशे मन तक इस मोड़ से जाते हैं। नशे मन का मतलब क्या होता है? नशे मन का मतलब होता है घर या घरौंदा। तो Gulzar साहब कहते हैं कि चाहे वो पत्थर की हवेली हो या शीशे के घर हो या तिनकों के घरौंदे हो, प्यार की सभी राहें इसी मोड़ से जाती है। एक अकेला इस शहर में, रात में और दोपहर में, आबोदाना ढूंढता है, आशियाना ढूंढता है। आबोदाना, आबोदाना ये वर्ड दो शब्दों से जुड़ा हुआ है। आब और दाना, ये दो वर्ड्स हैं। आब का मतलब होता है पानी और दाना का मतलब होता है खाना। दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रात दिन, बैठे रहे तसव्वुरे जाना किए हुए। बैठे रहे तसव्वुरे जाना किए हुए। तसव्वुरे जाना का मतलब क्या होता है? तसव्वुर का मतलब होता है इमेजिनेशन। तो तसव्वुरे जाना का मतलब होता है इमेजिनिंग योर बिलवेड, कि दिल वो फुर्सत ढूंढता है जब हम हमारे बिलवेड को इमेजिन करें, उन्हें याद करें। So that's what it means, तसव्वुरे जाना किए हुए, मतलब imagining the love of your life. आपने वो गीत सुना है? तू ही तू, तू ही तू सतरंगी रे, तू ही तू, तू ही तू मन रंगी रे। इसके अंतरे में एक बहुत इंटरेस्टिंग वर्ड आता है। आंखों ने कुछ ऐसे छुआ, हल्का हल्का उन्स हुआ, हल्का हल्का उन्स हुआ, दिल को महसूस हुआ।
हल्का हल्का उन्स हुआ। उन्स का मतलब क्या होता है? उन्स का मतलब होता है प्यार, प्यार, इश्क, मोहब्बत। ऐसी उदासी बैठी है दिल में, हंसने से घबरा रहे हैं। सारी जवानी कतरा के काटी, पीरी में टकरा रहे हैं। सारी जवानी कतरा के काटी पीरी में टकरा गए हैं। पीरी का मतलब क्या होता है? पीरी का मतलब होता है बुढ़ापा। क्या आपको ऐसा कोई वर्ड पता है जो आपने Gulzar साहब के गीतों में सुना है और उस शब्द ने आपको बड़ा परेशान किया है? प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।